नमस्कार प्यारे किसान भाइयों, हमारे किसानों के साथ हमेशा से एक प्रश्न बना रहता है कि sarson ki fasal के अंदर अंतिम सिंचाई हमें किस समय पर करनी चाहिए। अंतिम सिंचाई से मेरा मतलब है कि जहां पर तीन सिंचाई की आवश्यकता होती है तो तीसरी सिंचाई, और जहां पर सरसों केवल दो सिंचाई में पक जाती है तो वहां पे दूसरी सिंचाई कब करनी चाहिए। दोस्तों, जो सरसों आप देख रहे हैं इसके अंदर केवल टेन प्रतिशत फूल बचा हुआ है। कह सकते हैं कि अब ये सरसों फूल से उतर चुकी है। और इस सरसों की यदि बात करूं तो ये वैरायटी है पायोनियर की पैंतालीस एस छियालीस। आप देख सकते हैं पूरे खेत का व्यू, बहुत अच्छे से परफॉर्म किया है इस फसल के, फसल ने और अच्छे से चली हुई है। कह सकते हैं इसका उत्पादन इस बार बम्पर मिलेगा यदि अभी कोई समस्या नहीं हुई तो। दोस्तों, यही अवस्था अच्छी होती है दूसरी अथवा अंतिम सिंचाई के लिए हमारे किसानों के लिए जो सरसों की खेती करते हैं, क्योंकि इसमें आप देख सकते हैं जो बाली है और बाली के अंदर जो दाने बनने का प्रोसीजर है वो प्रारंभ हो चुका है, ऊपर के कुछ भाग को छोड़ दे तो। अब ऐसे में यदि खेत के अंदर नमी नहीं होगी तो जो प्रोसेस है वो थोड़ा स्लो हो जाता है और कई बार ऐसा होता है कि जो दाने हैं वो पिचक जाते हैं या फिर डैमेज हो जाते हैं, जिससे हमारे किसानों को उत्पादन बम्पर नहीं मिल पाता है। तो सबसे पहले तो जिन किसानों के यहाँ पे बारिश हो चुकी है, कुछ स्थानों में अभी देखा होगा आपने बारिश पड़ी है और हमारी फसल के अंदर अच्छे से नमी बन गई है, तो वे अभी सिंचाई ना करें। और यदि आपके खेत से नमी जा चुकी है और आगामी कुछ दिनों में बारिश भी नहीं है, लगता है कि आपके खेत में नमी की मात्रा बहुत ज़्यादा कम हो चुकी है, तो फिर आपको सिंचाई में देरी बिल्कुल भी नहीं करनी है, आपको सिंचाई करनी ही होगी। दोस्तों, सिंचाई करने से पूर्व यदि आप ये चेक करना चाहें मौसम विभाग की साइट पे कि आपके यहाँ पे बारिश होगी या नहीं होगी, उस दशा को देख करके भी आप सिंचाई करें। यदि आपने सिंचाई कर दी और बारिश हो जाए तो फिर भी दिक्कत होगी, इसलिए आपको सब चीज़ें चेक करनी है। यदि अवस्था ऐसी है कि 50% फूल है और खेत में नमी हल्की फुल्की है तो फिर आप होल्ड कर सकते हैं कुछ दिन के लिए, क्योंकि नमी मैटर करती है अच्छे उत्पादन के लिए। ऐसा नहीं होता कि आप अपनी सरसों की फसल में नमी भी है और फिर ऊपर से पानी डाल दें तो उससे भी दिक्कतें कई बार हो जाती हैं। दोस्तों, पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि अपनी सरसों की फसल को पाले से बचाने के लिए नमी बना के रखना है या खेत के कोनों पर आपको आग जलानी है। उसके लिए मैं आपको एक थोड़ा सा बात बताना चाहूँगा कि जो पाला पड़ता है उससे नुकसान ये होता है कि जैसा आप देख सकते हैं ना, जो ये है ऊपर की लगभग एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ फरी डैमेज हो चुकी हैं और ये नमी फरी में केवल एक ही दाना बना है, बाकी नहीं बने हैं। देखिए आप इसे भी देख सकते हैं नीचे जा कर के, इसमें भी नहीं बना है। तो आप अपनी फसलों को बहुत अच्छे से सुचारू रूप से चलाने के लिए नमी को भी चेक करना होता है समय समय पर फर्टिलाइज़र का यूज करना होता है, पाला पड़े तो उससे बचाना होता है। तो इन सारी विषयों पर मैंने वीडियो बना के आप लोगों को उपलब्ध कराई हैं। आज का वीडियो केवल इस बात पर था कि हमें अंतिम सिंचाई दूसरी अथवा तीसरी जहाँ पे आवश्यकता होती है वहाँ किस अवस्था में करनी चाहिए। तो आप देख सकते हैं इसमें लगभग 10% से भी कम कुछ फूल बचा हुआ है, तो इसी अवस्था में आपको सिंचाई करनी होती है जिससे आपको बम्पर उत्पादन मिल सके। दोस्तों बाकी आप वीडियो में देख करके हमारी सरसों की फसल के बारे में अपनी राय रख सकते हैं, क्योंकि इस सरसों की फसल के बुवाई से लेकर के पहला पानी, पहला यूरिया, यूरिया के साथ हमने क्या दिया, सब कुछ उपलब्ध कराया है मैंने। तो आप अगली बार के लिए भी इन वीडियो को जा कर के चेक कर सकते हैं और फिर आज के वीडियो के अनुसार आप अपनी सरसों की फसल में सिंचाई कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में केवल इतनी ही जानकारी। नमस्कार।